यहाँ डीसी ऑफिस के सामने झारखंड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर एसोसिएशन के द्वारा नए बिजली कानून का विरोध किया जा रहा है, जिसे संसद में लाने की तैयारियां चल रही है। तो चलिए हम बातचीत करेंगे उनसे और जानेंगे क्या कुछ वजह है जिसकी वजह से आज ये विरोध पर इस तरह से सड़क पर उतर आए हैं। तो देखिए Jamshedpur से मेरी यह report।
Jharkhand electricity consumer association के तत्वावधान में आज हम लोग जिला कार्यालय में ये विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। विरोध प्रदर्शन का वजह यही है कि पूरा देश भर में जो बिजली को प्राइवेट का हाथ में दिया जा रहा है, जिसके कारण बिजली का रेट अभी भी बहुत इजाफा हुआ है। और इसके बाद जब संसद में पेश होंगे, बिल पास हो जाएगा, तो और भी जो पूंजीपति लोग को छूट बिजली में बिजनेस करने का मौका मिलेगा और आम जो ग्राहक है उसका जेब से पैसे काटेगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये लूट चलेगा बिजली के नाम पर। इसीलिए देश भर में इसका हम लोग विरोध कर रहे हैं।
तो किस तरह से ये आप लोगों का प्रदर्शन जो है, क्योंकि बिल तो लगभग बनकर तैयार है, तो अभी किस तरह से आप लोग इसका प्रदर्शन करेंगे, विरोध करते रहे?
अभी हम लोग ये प्रदर्शन जो हो रहा है इसको गांव स्तर से ले जाएंगे, गांव के हर एक मोहल्ला स्तर से ले जाएंगे, क्योंकि बिजली सभी का यूज का काम है। खेती से लेकर के हर घर में बिजली का ज़रूरत है, इसीलिए बिजली का ज़रूरत सबका है। अगर बिजली का दर बढ़ेगा, बिजली का और भी रेट में इजाफा होगा, तो आम पब्लिक को बिजली यूज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए हर घर में, हर गांव तक हम लोग जाएंगे और ये आंदोलन को खड़ा करेंगे।
आंदोलन के पीछे की वजह क्या है?
हाँ, आज का जो आंदोलन है, बिजली का जो निजीकरण करने जा रहा है सरकार, जो लोकसभा का जो अधिवेशन चल रहा है, इस अधिवेशन में बिजली बिल 2021 जो पेश करने वाला है और इसमें कानून बनेगा। तो ये कानून जो बनेगा इसमें बिजली को पूरा निजी हाथों में कंपनी को देने का प्लानिंग है। आज भी जो बिजली का रेट है, गरीब आदमी बिजली नहीं जला पा रहा है। अगर ये कानून पास हो जाएगा तो ये बिजली 3-4 गुना बढ़ जाएगा। इसी का विरोध चल रहा है आज पूरा देश में। हमारे जो संगठन है माने कंज्यूमर एसोसिएशन के तरफ से पूरा देश में आंदोलन चल रहा है, धरना प्रदर्शन चल रहा है। आज हम लोग डीसी के माध्यम से माने सेंट्रल पावर मिनिस्टर के नाम पर हम लोग मांग पत्र दे रहे हैं और ये आंदोलन चलेगा, क्योंकि जब तक ये मांग हम लोग का हासिल नहीं होगा, जब तक ये कानून को वापस नहीं लेगा सरकार, तब तक हम लोग ये आंदोलन करेंगे।
तो क्या क्या कानून में आपको गलती,
कानून में यही है, जो आज बिजली जो है, ये बिजली आज सरकार के हाथ में है। माने आज जो उत्पादन करता है वो प्राइवेट कंपनी है, लेकिन बिजली माने सरकार खरीदती है और वो सब्सिडी से बिजली माने पहुंचता है माने कंज्यूमर के पास। लेकिन वो सब्सिडी पूरा ख़त्म हो जाएगा, ये पूरा सब्सिडी ख़त्म हो जाएगा और बिजली का रेट 3 गुना 4 गुना बढ़ जाएगा।
और ये मनमानी वो माने पूंजीपति लोग वो माने कारोबार करेगा, धन माने धंधा करेगा, ये व्यापार करेगा, यही चल रहा है। लेकिन बिजली एक माने जन कल्याणमूलक जो चीज़ है, इसको व्यापार नहीं करना चाहिए। ये मांग चल रहा है पूरा देश में और जब तक ये बिल वापस नहीं होगा तब तक हम लोग का आंदोलन चलेगा। और लोकसभा में जब बिल पेश होगा उस दिन पूरा देश में एक काला दिवस के रूप में मनाने का हम लोग का संगठन से ऐलान किया गया है। ये जब पास होगा बिल, माने बिल पेश होगा माने संसद में, ये हम लोग का आंदोलन का कार्यक्रम है और ये आंदोलन एकदम लगातार चलेगा जब तक ये बिल रद्द नहीं होगा।
तो आज किसके बैनर तले ये आंदोलन?
आज हम लोग का झारखंड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर एसोसिएशन एक संगठन है कंज्यूमरों का, इसका बैनर तले हम लोग का आंदोलन चल रहा है। पूरा जिला में हम लोग कर रहे हैं, पूरा झारखंड में ये आंदोलन चल रहा है।
निजीकरण पर उतारू हो चुका है, तो भी किस तरह से सबका विरोध किया जाएगा, क्योंकि ये तो बस एक बिजली का मुद्दा हुआ।
हाँ, अभी तो पूरे देश भर में ही रोड बेचा जा रहा है, रेल बेचा जा रहा है, LIC, bank, सब कुछ निजी हाथों में दिया जा रहा है। एयरपोर्ट को भी बेच दिया गया है, अभी एयर इंडिया को दे दिया गया है, हर चीज़ निजी हाथों में दिया जा रहा है। तो हमारा सवाल है, तब सरकार को भी क्या निजी हाथों में दे दिया जाए? डिफेंस को भी क्या निजी हाथों में दे दिया जाए? तब सरकार क्या करेगी? सरकार का काम है कि जो बेसिक अम्यूनिटीज़ है, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, वो जनता को मुहैया कराना, ये कोई भी सरकार की एक जिम्मेवारी होती है। आप चले जाइए अमेरिका में, चले जाइए यूरोप में, वहाँ शिक्षा 90% जो एजुकेशन है वो अभी भी पब्लिक सेक्टर में है, सरकार के हाथों में है। बिजली सरकार के हाथों में है, ट्रेन सरकार के हाथों में है। लेकिन हमारे सरकार जो है वो सब कुछ निजी हाथों में देते जा रहे हैं। आज बिजली को भी दे रहे हैं। इसका परिणाम क्या होगा? जैसे आज इंग्लिश मीडियम स्कूलों में बेतहाशा फीस बढ़ोतरी हो रही है, सरकारी स्कूलों में फ्री है लेकिन पढ़ाई नहीं होती है। आज बेतहाशा बढ़ोतरी हो रही है प्राइवेट इंग्लिश मीडियम स्कूलों में, वैसे ही बिजली का हाल होने जा रहा है। बेतहाशा बढ़ोतरी होगी यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ में। बिजली उपभोक्ताओं को भयंकर परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इस बिल में लिखा हुआ है कि 5 स्टार होटल में जो बिजली का रेट होगा, गांव का एक किसान को, गरीब किसान को भी उसी रेट में बिजली मिलेगा। इसका मतलब क्या होगा कि आज जो शहर में जो रेट है वही रेट आज गांव में मिलेगा। और ये भी राज्य सरकार को कह दिया गया है, कोई भी राज्य सरकार ये सब्सिडी नहीं दे सकता है। जैसे पंजाब में किसानों को फ्री ऑफ कॉस्ट बिजली मिलता है, दिल्ली में केजरीवाल कम रेट में बिजली दे रहे हैं, हमारे राज्य में भी गांव में उपभोक्ताओं को कम रेट में बिजली दिया जा रहा है। लेकिन इस बिजली बिल में लिखा हुआ है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, अब राज्य सरकार नहीं कर सकती है। अब जो है ये सीधा सीधा पूंजीपतियों के हाथ में चला गया है। पूंजीपति जो तय करेंगे वही रेट तय होगा, राज्य सरकार की दखल अंदाजी खत्म। मतलब आम उपभोक्ता के लिए बिजली का टैरिफ जो है 3 गुना, 4 गुना, 5 गुना बढ़ने जा रहा है।
इसी का विरोध कर रहे हैं हम लोग पूरे देश में।
आपका नाम?
सुमित राय।
नए बिजली कानून से आम लोगों को प्रभावित होने की काफ़ी संभावनाएं जताई जा रही है, जिसका विरोध आज कुछ इस तरह से यहाँ डीसी ऑफिस के बाहर किया जा रहा है। और ना सिर्फ डीसी ऑफिस के बाहर बल्कि आज पूरे देश भर में अलग अलग जिला मुख्यालयों में इसी तरह से नए बिजली बिल प्रस्ताव का विरोध किया जा रहा है। और ये पूरे योजनाबद्ध तरीके से इसी तरह से इसका विरोध जारी रहेगा, ये कहना है यहाँ विरोध कर रहे लोगों का। तो देखते हैं सरकार पर विरोध का क्या असर पड़ता है और असर नहीं पड़ता है तो किस तरह से आम लोगों पर इस बिल का असर पड़ता है। तो इसी के साथ नमस्कार, मैं राजलक्ष्मी live लगातार से।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।